नमस्कार मित्रों, चलिए आज से चलते हैं विदेशी कहानियों की दुनिया में, यानी कि विदेशों में जो बहुत ही प्रसिद्ध लेखकों की कहानियाँ हैं, उन्हें मैं आपको सुनाऊँगी। और इस श्रृंखला में सबसे पहली जो कहानी है, वो है O. Henry की कहानी, The Gift of the Magi, जिसे कि Christmas गिफ्ट के नाम से भी जाना जाता है। इस कहानी के लेखक O. Henry एक अमेरिकन थे और उन्होंने साधारण लोगों के जीवन पर बहुत ही सुंदर सुंदर संक्षिप्त कहानियाँ लिखी हैं। मुझे लगता है कि आपने ये कहानी अवश्य ही पढ़ी या सुनी होगी। ये कहानी एक प्रेमी जोड़े की कहानी है जो एक दूसरे से इतना प्यार करते हैं कि वो एक दूसरे के लिए सब कुछ छोड़ देने को, अपनी प्रिय से प्रिय वस्तुएँ छोड़ देने को लालायित रहते हैं। तो देर ना करते हुए शुरू करते हैं अपनी कहानी, Christmas का तोहफा। महज एक डॉलर और सत्तासी सेंट, सिर्फ़ इनमें भी साठ सेंट पैनी छोटी रेजगारी के रूप में। वे भी उसने कभी परचून वाले, कभी तरकारी वाले और कभी मांस बेचने वाले कसाई के साथ चतुराई दर्शाकर एक दो करके संचय किए थे, जिनके साथ सौदेबाजी करते हुए कंजूस होने का खामोश तमगा सहन करते हुए लज्जा से कपोल आरक्त होते थे। डैला ने तीन बार गिनती की, एक डॉलर और सत्तासी सेंट, और अगले ही दिन था Christmas. ऐसी हालत में अपने गंदे छोटे पलंग पर गिरकर बिलखने के अलावा और विकल्प ही क्या था, तो डैला ने भी वैसा ही किया। इससे इस विचार को बल मिलता है कि जीवन सिसकी आहों और मुस्कानों का नाम है और उसमें भी प्रमुखता आहों की ही है। चलिए, जब तक यह गृहिणी वेदना की एक स्थिति से दूसरी में जा रही है, हम उसके घर पर एक दृष्टि डाल लें। आठ डॉलर प्रति सप्ताह किराए का फ्लैट, जिसका बखान तो क्या किया जाए, इतना ही कहना काफ़ी होगा कि जिनकी आय कम होती है वे ही ऐसे घर तलाशा करते हैं। नीचे दालान में एक मेल बॉक्स जिसमें कोई पत्र नहीं आता और बिजली का एक बटन जिसको दबाकर कोई व्यक्ति घंटी की आवाज़ नहीं सुन सकता। वहीं पर लगी हुई एक तख्ती पर लिखा है।
जेम्स डिलिंगम यंग। डिलिंगम शब्द उस समय नत्थी किया गया था जब खुशहाली थी और जब उन्हें प्रति सप्ताह तीस डॉलर मिला करते थे। अब जब कमाई घटकर बीस डॉलर रह गई है, डिलिंगम के अक्षर धुंधले नज़र आते हैं। मानो वे अपने प्रथम अक्षर डी में सिकुड़ जाने की अभिलाषा करते हों। जब कभी भी जेम्स यंग घर आते और ऊपर अपने फ्लैट में पहुँचते, उन्हें जिम नाम से बुलाया जाता और उनकी पत्नी, जिनसे हम डेला के नाम से वाकिफ हो चुके हैं, उन्हें बाहुपाश में जकड़ लेती। डेला ने सिसकना बंद किया और पाउडर लगाने का पैड अपने कपोलों पर फिराने लगी। वो खिड़की के निकट जाकर खड़ी हो गई और घर के पिछवाड़े अहाते में घूमती हुई सफ़ेद बिल्ली को बेवजह ही देखती रही। कल Christmas है और उसके पास महज एक डॉलर और सतासी सेंट है, जिससे जिम के लिए वो तोहफा खरीद सके। ना जाने कितने महीनों से वो एक एक पैनी करके बचत कर रही है और उसका ये परिणाम एक सप्ताह में बीस डॉलर से होता क्या है, वह उसके अनुमान से अधिक हो गया था। ऐसा सदैव ही होता आया है। जिम के लिए तोहफा खरीदने को सिर्फ़ एक डॉलर सतासी सेंट। उसका प्रिय जिम उसके लिए कोई शानदार वस्तु लाने की योजना बनाने में उसने कितने सुखद पल बिता दिए थे। कोई बेहतर, अनोखी और मूल्यवान वस्तु, कुछ ऐसी जो जिम के पास रहने का सौभाग्य पाने की सलाहियत रखती हो। कमरे में दो खिड़कियों के बीच में एक बड़ा दर्पण था। संभवतः इस आठ डॉलर वाले कमरे ने कभी कोई बड़ा दर्पण देखा हो। कोई बेहद कृशकाय और चतुर शख्स ही उन लंबी किनारियों में छाया देखकर अपनी शक्ल का सही अनुमान लगा सकता था। डेला भी छरहरी काया होने के कारण इस कला में दक्ष थी। यकायक खिड़की से घूमकर वो आईने के समक्ष जा खड़ी हुई। उसकी आँखें दमक रही थी, किंतु उसके चेहरे की रंगत बीस क्षण में बदल गई। उसने जल्दी से अपने केशों को खोल लिया और अपनी पूर्ण लंबाई में उन्हें नीचे लटकने दिया। जेम्स के खुद के अधिकार में दो वस्तुएँ थीं, जिन पर दोनों को बेहद नाज था। एक थी जेम्स की सोने की घड़ी, जो कभी उसके पिता और दादा के करीब भी रह चुकी थी। दूसरे थे डेला के बाल। यदि सड़क के दूसरी पार वाले फ्लैट में खुद शैबा की रानी रहती तो उसके हीरे, जवाहरातों और तोहफों को कमतर दिखाने के लिए डेला अपने केशों को सुखाने के नाम पर किसी दिन खिड़की से बाहर अवश्य लटकाए रखती। और यदि बादशाह सोलोमन भी वहाँ अपने खजाने का ढेर लगाकर द्वारपाल की भांति खड़े होते तो महज ईर्ष्यावश उनका दाढ़ी नोचना देखने के लिए जिम उधर से गुजरते हुए अपनी घड़ी निकालकर समय अवश्य देखता। अब डेला के खूबसूरत केश भूरे जलप्रपात की भांति चमकते हुए लहरा कर लटक रहे थे। वे उसके घुटनों से भी नीचे पहुँचते थे और किसी सीमा तक उसके लिए परिधान का कार्य दे रहे थे और तब उसने निराशापूर्वक उन्हें शीघ्र ही पुनः बाँध लिया। एक क्षण के लिए वो काँप उठी, फिर खामोश खड़ी रही और उसकी आँख से एक या दो बूंद आँसू जीर्ण शीर्ण लाल दरी पर बिखर गए। उसने अपनी पुरानी लाल जैकेट पहनी और वैसा ही हैट लगाया। स्कर्ट को एक गोलाई देकर आँखों में अभी तक वही तीक्ष्ण चमक लिए वो जल्दी से बाहर निकल गई और सीढ़ियाँ उतरकर सड़क पर आ गई। जहाँ वो थमी, वहाँ लिखा था, मैडम सोफ्रोनी, हर प्रकार के केश प्रसाधनों की विक्रेता। डेला तेज़ी से एक मंजिल सीढ़ियाँ चढ़ गई और हाँफती हुई स्वयं को संभालने लगी। दुकान की मालकिन बेहद गोरी और मोटी स्त्री थी। डेला ने पूछा, क्या आप मेरे केश खरीदेंगी? महिला ने कहा, क्यों नहीं, हम तो केश खरीदते ही हैं। तनिक हैट उतारकर अपने केशों पर एक दृष्टि डालने दीजिए। भूरे केशों का प्रपात उमड़ पड़ा। अपने दक्ष हाथों से केश समूह को आंकते हुए महिला बोली, बीस डॉलर। डेला कह उठी, जल्दी कीजिए। ओह, आगामी दो घंटे तो सुनहरे पंखों पर उड़ गए। इस वक्त वो जिम के लिए तोहफा खरीदने के लिए दुकानें छान रही थी। अंततः उसे एक चीज़ मिल ही गई जो महज जिम हेतु ही बनी थी, अन्य किसी के लिए नहीं। उसके समान अन्य कोई चीज़ कहीं किसी दुकान में नहीं थी। उसने सभी दुकानें देख डाली। वो चीज़ थी साफ़ और सादी प्लेटिनम से निर्मित जेबी चेन, जिसका वास्तविक मूल्य ऊपर की दिखावट में न होकर उसकी धातु में निहित था, जैसा प्रत्येक अच्छी वस्तु का होना चाहिए। वह जेबी चेन उस घड़ी के ही लायक थी। जैसे ही उसने उसे देखा, उसे आभास हुआ कि वो जिम की ही थी, वो जिम के जैसी ही थी, कीमती और खामोश, ये दोनों गुण दोनों ही में अंतर्निहित थे। उस जेबी चेन के 21 डॉलर अदा कर शेष सत्तासी सेंट लिए वो घर लौट आई। घड़ी के साथ वो चेन होने पर जिम अपने मित्रों के बीच अवश्य ही वक्त देखने की चाह रख सकता था। इतनी शानदार घड़ी के साथ चेन के बजाय चमड़े का पट्टा होने के कारण वो कभी कभार ही उसमें वक्त देखता था। घर पहुँचने पर तर्क और विवेक के समक्ष डेला का नशा तनिक उतरा। उसने अपने बालों में लगे छल्ले निकाल लिए और गैस जलाकर काम करने लगी ताकि उदार प्रेम के जोश से हुई इस बर्बादी की वेदना कुछ कम हो सके। तकरीबन 40 मिनट में ही उसका सिर छोटे छोटे पास पास जुड़े घुंघराले बालों से ढक गया, जिससे वो विद्यालय से मुँह चुराने वाले किसी लड़के सरीखी दिखने लगी। उसने दर्पण में अपनी आकृति को बहुत देर तक सतर्कता और समीक्षात्मक नज़र से देखा।
उसने स्वयं से कहा, यदि पुनः देखे बिना ही कहीं जिम ने कत्ल नहीं कर डाला तो वो अवश्य कहेगा कि मैं कोनी द्वीप की नटनी जैसी लगती हूँ। ओफ, किंतु मैं क्या करती? एक डॉलर और सत्तासी सेंट से भला मैं कर भी क्या सकती थी? सात बजे तक कॉफ़ी तैयार हो चुकी थी और मांस के टुकड़े तलने के लिए स्टोव पर कढ़ाई गर्म हो उठी थी। जिम को कभी देर नहीं होती। डेला अपने हाथों से उस चेन को मेज के एक कोने पर रखकर करीब बैठ गई, जिससे होकर जिम प्रतिदिन भीतर आता था। तभी उसने नीचे जीने की प्रथम मंजिल पर उसकी पदचाप सुनी और एक क्षण के लिए उसका रंग फक पड़ गया। नित्य प्रति की सामान्य बातों के लिए ईश्वर से खामोशी से प्रार्थना करने की आदत थी और तभी उसके अधरों से निकला, ईश्वर उसे ऐसी बुद्धि देना कि वो अब भी मुझे खूबसूरत समझे। द्वार खुला और जिम ने भीतर आकर उसे बंद कर दिया। वो कृशकाय और गंभीर था। बेचारा अभी महज बाईस वर्ष का ही हुआ था और ऊपर से गृहस्थी का दायित्व। उसे नए ओवरकोट की ज़रूरत थी और उसके पास दस्ताने भी नहीं थे। द्वार के अंदर आकर जिम थम गया। बटेर की महक पाकर शिकारी कुत्ते की भांति अचल। उसकी नज़र डेला पर टिकी थी और उसमें एक ऐसी भाषा थी जिसे वो पढ़ न सकी और इस कारण वो एकदम सहम गई। यह भाषा न गुस्से की थी, न विस्मय की, न नामंजूरी की, न खौफ की, न वो ऐसी कोई भावना थी जिसे बर्दाश्त करने के लिए डेला तत्पर हो चुकी थी। अपने चेहरे पर ये विशिष्ट भाव लिए वो डेला की ओर सहज घूरता रहा। डेला व्याकुल होकर मेज से उठी और उसके करीब गई। वो रुआ से स्वर में कहने लगी, प्रिय जिम, मेरी ओर इस तरह मत देखो। मुझे अपने केश काट कर बेच देने पड़े, क्योंकि तुम्हें तोहफा दिए बिना मैं ये क्रिसमस नहीं मना सकती थी। बालों का क्या, ये तो घर की खेती है, पुनः आ जाएँगे। तुम चिंता मत करो, मेरे बाल बहुत जल्दी बढ़ते हैं। क्रिसमस मुबारक जिम, हमें प्रसन्न होना चाहिए। तुम्हें पता नहीं मैं तुम्हारे लिए कितना अच्छा, कितना सुंदर उपहार लाई हूँ। क्या तुमने अपने केश कटवा लिए? जिम ने बड़े प्रयास से पूछा, जैसे बेहद मानसिक श्रम के उपरांत भी वो उस ज़ाहिर सत्य तक नहीं पहुँच सका हो। हाँ, कटवाए भी और बेच भी दिए, डेला ने कहा। क्या तुम मुझे पहले की तरह नहीं चाहते? केशों के बिना भी मैं तो वही हूँ। क्यों? जिम ने प्रश्न भरी नज़र से कक्ष के चारों ओर देखा। अहमक की भांति वो कह उठा, तुम कहती हो कि तुम्हारे केश चले गए? डेला बोली, उन्हें तलाशने की तुम्हें ज़रूरत नहीं, वे बेच दिए हैं। मैं कहती हूँ बेच दिए और वे चले भी गए। क्रिसमस की शाम है प्रिय, मुझे क्षमा करना।
क्योंकि वे तुम्हारे लिए ही गए हैं। यकायक गंभीर स्वर में मृदुलता उड़ेल कर वो कहने लगी, संभवतः मेरे सिर के केश गिनती के थे, किंतु तुम्हारे लिए मेरे प्रेम का कोई अनुमान नहीं लगा सकता। क्या मैं पकौड़ियाँ बनाऊँ, जिम? अपनी मूर्छा से जिम जागता हुआ सा लगा। उसने डेला को सीने से लगा लिया। अब कुछ देर हम दूसरी दिशा में किसी अतार्किक मुद्दे पर सतर्कता से पड़ताल कर लें। हफ़्ते के आठ डॉलर हो या साल के दस लाख, क्या अंतर है? किसी गणितज्ञ या जहीन से पूछे तो वो गलत जवाब देगा। मैगियों में अनमोल तोहफे देने का रिवाज था, किंतु ये तोहफा उनमें से नहीं था। इस मुश्किल विचार पर बाद में रोशनी डाली जाएगी। अपने ओवरकोट की जेब में से जिम ने एक पैकेट निकाला और उसे मेज पर उछाल दिया। वो बोला, मुझे गलत मत समझना डैला, मेरे विचार से संसार की कोई वस्तु, चाहे वो बाल काटना हो या अन्य कुछ, मेरी प्रेयसी के लिए मेरे प्यार को कम नहीं कर सकती। किंतु यदि तुम इस पैकेट को खोलोगी तो तुम्हें पता लगेगा कि तुमने मुझे क्यों निस्तब्ध कर दिया था। सफ़ेद उंगलियों ने तेज़ी से उस कागज़ और डोरी को खोला और तभी प्रसन्नता की एक उल्लास भरी चीख और फिर ये लो, अचानक सब कुछ नारी सुलभ अश्रुओं और सिसकियों में बदल गया, जिसे रोकने में गृह स्वामी को अपनी तमाम युक्तियाँ काम में लानी पड़ी, क्योंकि वहाँ बिखरे थे कंघे मांग में लगाने और बालों के पीछे लगाने के, जिन्हें बाज़ार की बड़ी दुकान की खिड़कियों में देखकर उन्हें पाने के लिए कई कई दिनों तक डेला ने पूजा की थी। सुंदर कंघे शुद्ध कछुए की हड्डी के, जिनमें गोल किनारों पर जड़े हुए नग उन गायब हुए केशों के रंग पर जंचते थे। वो जानती थी कि वे बहुत मूल्यवान थे और हताश दिल उनकी चाहना मात्र कर सकता था, और अब अब वे उसके थे, किंतु वे घुंघराले बाल जो उनसे सजने की सोच रखते थे अब जा चुके थे। डेला ने उन कंघों को छाती से लगा लिया और अंततः अपने अश्रुपूर्ण नेत्रों को ऊपर उठाकर मुस्कुराते हुए बोली, जिम, मेरे बाल बेहद जल्दी बढ़ जाते हैं। और फिर डेला किसी झुलसी हुई बिल्ली की भांति उछली और रुदन करने लगी, ओह ओह। जिम ने तब तक उस तोहफे को नहीं देखा था। उसने उत्सुकता को अपनी खुली हथेली पर रखकर उसके समक्ष बढ़ा दिया। उस अनमोल जड़ धातु में जैसे उसकी उज्ज्वलता और उत्कट चेतना चमक रही थी। शानदार है कि नहीं जिम? मैंने इसके लिए पूरा शहर छान मारा। अब तुम्हें दिन में सौ दफा घड़ी देखने की आवश्यकता पड़ेगी। जरा अपनी घड़ी तो देना।
देखो, ये उस पर कैसे फपती है। उसका कहा मानने के बजाय जिम कोच पर लुढ़क गया और दोनों हाथों को सिरहाना देकर मुस्कुराने लगा। वो बोला, डैला, Christmas के इन उपहारों को अलग रख दो और अभी कुछ वक्त के लिए अलग ही रहने दो। वे इस समय काम में ना आने के लिए बेहद अच्छे हैं। तुम्हारे कंघे खरीदने के लिए मैंने घड़ी बेच दी। अब यदि पकौड़ियाँ बनाओ तो कैसा रहे? संभवतः आप जानते होंगे, मैगी लोग बुद्धिमान थे, अनोखी मेघा वाले लोग जो नींद में सोए हुए ईसा के लिए तोहफे लाते थे। उन्होंने Christmas पर उपहार देने की कला को ढूंढ निकाला था। बुद्धिमान होने की वजह से उनके तोहफे भी विवेकपूर्ण होते थे। संभवतः किसी वस्तु के दो बार आने पर उसे तब्दील करने की भी व्यवस्था थी। और यहाँ मैंने एक फ्लैट में रहने वाले दो मासूम युवाओं का घटना रहित विवरण टूटी फूटी शैली में बयान कर दिया है, जिन्होंने एक दूसरे के लिए अपने सबसे प्रिय धन को बिना सोचे समझे कुर्बान कर दिया। तो ये थी, थी O. Henry जी की दुनिया में बेहद प्रसिद्ध कहानी The Gift of the Magi. सच कहूँ तो प्रेम का अर्थ है एक दूसरे के प्रति पूर्ण समर्पण और एक दूसरे के लिए त्याग करना। प्रेम पाने की नहीं, त्याग करने की वस्तु है। आज के इस समय में जब प्रेम का प्रतिदान ना मिलने पर तरह तरह की हृदय विदारक घटनाएँ होती हैं, तब ये कहानी प्रेम के एक नए आयाम से परिचय कराती है। ऐसी ही दुनिया भर के प्रसिद्ध लेखकों की कहानियाँ सुनने के लिए आप बने रहिए यूट्यूबर मौसी की कहानियों के साथ और कृपया चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और इस वीडियो को लाइक ज़रूर ही कीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी नई कहानी के साथ। तब तक इस विषय पर ज़रूर सोचिएगा कि प्रेम केवल अधिकार नहीं, त्याग भी माँगता है।